जिला कांगड़ा में हाल ही में विदेशों तथा देशों के दूसरे राज्यों की सूची तैयार कर ली गई है। इसके लिए जिला प्रशासन ने पंचायत स्तर पर प्रधानए सचिवों, आंगनबाड़ी व आशा कार्यकर्ताओं को संबंधित क्षेत्रों में ऐसे लोगों की लिस्ट तैयार कर जिला प्रशासन को मुहैया करवाने के निर्देश दिए गए थे। मंगलवार को जिला प्रशासन द्वारा ये सूची तैयार की गई तथा ऐसे लोगों से संपर्क कर उन्हें होम क्वारंटाइन होने की हिदायत दी है। यदि इन लोगों में किसी भी व्यक्ति में वायरस संबंधित लक्षण पाए जाते हैं तो उन्हें स्वास्थ्य संस्थाओं में आइसोलेट किया जाएगा। उपायुक्त कांगड़ा राकेश प्रजापति ने पत्रकारों के साथ बातचीत के दौरान कहा कि जिला में मौजूदा समय में करीब 650 लोगों को होम क्वारंटाइन किया गया है। जिला अस्पताल धर्मशाला में 18 संदिग्ध मरीजों को आइसोलेशन में रखा गया है। इसके अलावा निर्देशों के तहत स्वास्थ्य विभाग का सहयोग न करने वाले सात संदिग्ध मरीजों को छह में बनाए गए आइसोलेशन सेंटर में रखा गया है। उन्होंने बताया कि सोमवार को सात संदिग्ध मरीजों के सैंपल जाँच के लिए भेजे गए थे तथा इन्हीं सभी सैंपलों की रिपोर्ट्स नेगेटिव आई है। उन्होंने बताया कि अभी विदेश सहित देश के अन्य राज्यों से आए लोगों की सूची तैयार की जा रही है। इसमें विदेशों से आए लोगों को होम क्वारंटाइन में रहने की हिदायत दी जाएगी। यदि इनमें लक्षण पाए जाते हैं तो उन्हें तुरंत आइसोलेशन वार्ड में रखा जाएगा। उन्होंने लोगों से अपील करते हुए कहा कि जो लोग विदेशों तथा दूसरे राज्यों से हाल ही में कांगड़ा पहुँचे हैं, वे स्वयं को सामने लेकर आएँ और दिशा निर्देशों का पालन करें, जिससे वायरस बढ़ने की संभावना को रोका जा सके।
होम क्वारंटाइन लगभग इस टाइम 600 साढ़े छः सौ के लोग हैं लोग हैं। जो एग्जैक्ट नंबर्स हैं अब धीरे धीरे बढ़ रहा है क्योंकि रिपोर्ट जैसे जैसे आ रही हैं हम उनको अपडेट कर रहे हैं। लगभग साढ़े छः सौ के आसपास लोग जो हैं होम क्वारंटाइन है। लेकिन मेरे को पूरे उम्मीद है कि अभी आपके माध्यम से जो मैं इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ और मैं जो अपील कर रहा हूँ, ये जो होम क्वारंटाइन की स्थिति है हो सकता है ढाई हज़ार से तीन हज़ार के आसपास जाए।
और छः में कितनी है सर?
छः में सात लोग हैं जो क्वारंटाइन, और छः में भी उन्हीं लोगों के लिए बनाया गया है जो हमें होम क्वारंटाइन में हमारी मदद नहीं कर रहे हैं। जैसे एक केस था जो लंच का था, उसे ज़बरदस्ती हम लेकर आए थे, और लाइकवाइज एक फॉरेनर महिला थी जो एयरपोर्ट पे उतरी, वो सपोर्ट हमें नहीं कर रही थी और हमारी मदद नहीं कर रही थी, इसलिए उनको हम छेप में लेकर गए। इसके अलावा दो इन्फॉर्मेशन और मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ, क्योंकि अब ये जो मुद्दा है आ, सब लोगों को, क्योंकि मैं नाम भी इसीलिए अपना कर्फ्यू रखा है हमने, सब लोगों को अपनी मदद खुद करनी चाहिए। अब ये ज़रूरी नहीं कि प्रशासन हर उन लोगों को आइसोलेट कर पाएगा जो हमारे पॉजिटिव पेशेंट्स हैं, उनके कांटेक्ट में आए होंगे। तो मैं थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन इन दो पेशेंट्स के बारे में शेयर करना चाहता हूँ, जो कि बहुत उपयोगी होंगे उन लोगों के लिए जो इनके साथ कांटेक्ट में आए होंगे। हमारी बहुत कोशिशों के बाद हम बहुत सारे लोगों को जो इनके कांटेक्ट में आए हैं, उनसे हमने इन्फॉर्मेशन ये शेयर की है और उनको हमने बताया है कि आप अपने आप को क्वारंटाइन करें, अगर कोई सिम्टम्स हैं तो हमें बताएँ। और मैं ये मानता हूँ कि हम सब की ज़िम्मेदारी होती है, अगर हम किसी भी इंसान से, कोई भी पॉजिटिव इंसान है जो कांटेक्ट में आता है तो हमें तुरंत अप फ़ोन करके उसको ये बताना चाहिए कि हम पॉजिटिव हैं और हमारा इस प्रकार से टेस्ट चल रहा है और आप अपने आप को क्वारंटाइन करें और सुरक्षित रखें। एक जो पेशेंट हमारी लेडी थी, ये दुबई से बाई एयर दिल्ली आई अट्ठारह तीन दो हज़ार बीस को साढ़े छः बजे फ़्लाइट लैंड हुई थी। वहाँ से अगले दिन सेम डे से अच्छा सुबह लैंड हुई थी सिक्स थर्टी की फ़्लाइट और सेम डे अट्ठारह तीन दो हज़ार बीस को बुधवार के दिन साढ़े आठ बजे की फ़्लाइट से ये गग्गल आई थी। ठीक है? साढ़े आठ बजे की फ़्लाइट। इस फ़्लाइट में जो लोग भी हों, जो लोग भी ट्रैवल किए हों, वो खुद को अपने आप को क्वारंटाइन करें। इसके अलावा इसके अलावा जो एक पुरुष हैं, जो क्वारंट इस वक्त आइसोलेशन में है हमारे टांडा हॉस्पिटल में, ये अट्ठारह अठारह तीन दो हज़ार बीस को सिंगापुर से आए थे और ये बेंगलोर उतरे। बेंगलोर से ये अठारह तीन दो हज़ार बीस को दिल्ली एयरपोर्ट उतरे हैं और दिल्ली से शाम को छः बज के पंद्रह मिनट पर, शाम को छः बज के पंद्रह मिनट अट्ठारह तीन दो हज़ार बीस को हिमसुता की बस एचआरटीसी की वोल्वो बस से कांगड़ा पहुँचे और उन्नीस तीन दो हज़ार बीस को सुबह पाँच बजे ये रानीताल उतरे और अपने भाई के कार से अपने घर गए हैं। तो ये जो फ़्लाइट और जो बस की मैंने इन्फॉर्मेशन दी है, ये इन्फॉर्मेशन मैं चाहता हूँ कि उन लोगों तक पहुँचे जो ये साथ में ट्रैवल किए हैं और वो अपने आप को खुद को क्वारंटाइन करें, ऐसा मैं लोगों से अपील करता हूँ।
तो सर क्या अब तक उनको आइडेंटिटी आइडेंटिफाई नहीं किया गया कि मुर्शिदाबाद से?
देखिए, जो बस बस के लोग थे आ, हमने आइडेंटिफाई करके उनको बता दिया, जितने लोग बताए हैं, ठीक है। हो सकता है कि कुछ लोग बीच में चढ़े हों, आगे पीछे हों, जिनकी इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाई है उनके लिए है। सिमिलरली जो फ़्लाइट में इंफॉर्मेशन थी हमने कॉल कर दिया, कई लोगों ने मना किया कि वो फ़्लाइट में नहीं आए क्योंकि लोग आइडेंटिफाई नहीं करना चाहते हैं। तो मैं उनसे भी अपील करता हूँ कि अगर उस फ़्लाइट में ट्रैवल किए हैं तो काइंडली अपने आप को आइसोलेशन में ही रखें।